ग्यारह साल में दो सहारा कंपनियों के बिनी सेबी ने कहा कि ऋण चुकाने के लिए बैंक खातों में जमा राशि बढ़कर पच्चीस हजार करोड़ रुपए से अधिक हो गई है। 2011 में सेबी ने एसआईआरएल और एसएचआईसीएल को वैकल्पिक रूप से पूर्ण परिवर्तनीय बॉन्ड ओएफसीडी के रूप में जाने जाने वाले कुछ बांडों के माध्यम से निवेशकों से जुटाए गए धन को वापस करने का आदेश दिया था, क्योंकि नियामक ने फैसला सुनाया था कि सहारा की दो कंपनियों ने इसके नियमों और विनियमों का उल्लंघन करके धन जुटाया था। पुदीना बाजार नियामक भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी ने सोमवार को कहा कि उसने 11 वर्षों में सहारा की दो कंपनियों के निवेशकों को एक सौ अड़तीस दशमलव शून्य सात करोड़ रुपये लौटाए हैं। सेबी ने कहा कि पुनर्भुगतान के लिए विशेष रूप से खोले गए बैंक खातों में जमा राशि बढ़कर पच्चीस हजार करोड़ रुपये से अधिक हो गई है। इसकी वार्षिक रिपोर्ट अगस्त दो शून्य एक दो दो शून्य एक आठ में सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद सहारा की दो कंपनियों Sahara India real estate corporation limited SIREL और Sahara housing investment corporation limited SHICL को लगभग तीन करोड़ निवेशकों को ब्याज सहित वापस करने का आदेश दिया गया था। सेबी को रिफंड के लिए 31 मार्च 2023 तक तिरपन हजार छह सौ सतासी खातों से जुड़े उन्नीस हजार छह सौ पचास आवेदन प्राप्त हुए। सेबी ने अपनी रिपोर्ट में कहा, अड़तालीस हजार तीन सौ छब्बीस खातों से जुड़े सत्रह हजार पाँच सौ छब्बीस आवेदनों के संबंध में रिटर्न किए गए, जिनमें सड़सठ दशमलव नौ आठ करोड़ रुपये की ब्याज राशि थी, जो कुल एक सौ अड़तीस दशमलव शून्य सात करोड़ रुपये थी। रिपोर्ट के मुताबिक वित्त वर्ष 2022-23 में सेबी द्वारा रिफंड की गई कुल राशि में महज सात लाख रुपये की बढ़ोतरी हुई, जबकि सेबी सहारा के रिफंड खाते में शेष राशि में एक हजार सतासी करोड़ रुपये की बढ़ोतरी हुई। 31 मार्च 2023 तक सेबी ने कुल पंद्रह हजार छह सौ छियालीस दशमलव छह आठ करोड़ रुपये की वसूली की है। ये राशि योग्य बांडधारकों को बकाया राशि वापस करने के बाद अर्जित ब्याज के साथ 31 अगस्त 2012 के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अनुसरण में राष्ट्रीयकृत बैंकों में जमा की गई थी। 31 मार्च 2023 तक राष्ट्रीयकृत बैंकों में जमा कुल राशि लगभग पच्चीस हजार एक सौ तिरसठ करोड़ रुपए है, सेबी ने कहा। 2011 में सेबी ने एसआईआरएल और एसएचआईसीएल को वैकल्पिक रूप से पूर्ण परिवर्तनीय बॉन्ड ओएफसीडी के रूप में जाने जाने वाले कुछ बांडों के माध्यम से निवेशकों से जुटाए गए धन को वापस करने का आदेश दिया था, क्योंकि नियामक ने फैसला सुनाया था कि सहारा की दो कंपनियों ने इसके नियमों और विनियमों का उल्लंघन करके धन जुटाया था। इस साल जुलाई में केंद्र सरकार ने उन जमाकर्ताओं को पाँच हजार करोड़ रुपए वापस करने की प्रक्रिया शुरू की, जिनके फंड को सहारा समूह की चार सहकारी समितियों में नुकसान।